हे गाइस, आज के इस video में आपका भाई जो बताने वाला है वह है, आप इजीली यहाँ पर देखिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है निस्तारण, और इसके साथ साथ लिखा हुआ है निस्पंदन, और एक नाम से कहें तो छानना, और साथ ही हम समझेंगे वाष्पन। ओके, तो इन सब के बारे में आज के इस video में हम सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, बहुत ही आसानी से आप देखने का प्रयास कीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है निस्तारण। निस्तारण का अगर इंग्लिश देखें तो क्या होता है, decantation. तो ये आखिर है क्या? तो आप अगर इजीली देखेंगे यहाँ पर तो आपको दिख क्या रहा है, लिखा हुआ है कि किसी भी चीज़ को, जी हाँ गाइज, कोई भी चीज़ ले लीजिए आप, तो किसी भी चीज़ को धोते समय जो होता है हमारा धूल कण पानी के साथ बाहर निकल जाता है, तो वही निकल जाने की क्रिया, निकल जाने की प्रक्रिया ही आपको कहलाती है निस्तारण। कहने का मतलब यह है साथी कि आप किसी भी चीज़ को धोते हैं, लाइक अगर बात करें तो आप चावल को धोते हैं, तो चावल को धोते हैं तो पानी के साथ ही ना धोते हैं या तेल के साथ धोते हैं। तो जी हाँ साथी, आप चावल को पानी के साथ धोते हैं तो क्या चावल में धुलकन होता है? जी हाँ, चावल में धुलकन होता है। यार ऐसे भी समझेंगे तो गेहूं को भी धोते हैं तो उसमें भी धुलकन होता है, और दाल को भी धोएंगे तो उसमें भी धुलकन होता है। ठीक है, तो किसी भी चीज़ को जब धोते हैं तो उसमें धुलकन होता ही होता है। तो पानी के साथ धुलकन को निकल जाने की क्रिया आपको कहलाती है निस्तारण। जी हाँ साथी, निस्तारण आपको समझ आई कि नहीं आई? बस आपको यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि यार जब हम किसी भी चीज़ को धोएंगे तो उसमें से धुलकन पानी के साथ क्या होगा, बाहर निकलेगा ही निकलेगा। तो वही निकलने की क्रिया आपको कहलाती है क्या, निस्तारण आपको यहाँ पर कहलाती है। ओके, चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर उदाहरण आप ले सकते हैं, जैसे चावल को धोते हैं तो उसमें भी धुलकन होता है तो पानी के साथ निकलता है ना, ऐसे आप समझ सकते हैं। और अगला जो हमारा बात आता है, देखिए आखिर अगला जो बात हमारा है क्या, तो अगला हमारा बात आता है, आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है निस्पंदन, और इसके साथ साथ छानना, और इंग्लिश में बात करें तो filtration. ओके, और साथ ही यहाँ पर जो परिभाषा लिखा हुआ है बहुत ही आसान है। लिखा क्या हुआ है कि किसी द्रव और ठोस के मिश्रण में से ठोस को छन्नी द्वारा बाहर निकालने की विधि आपको कहलाती है निस्पंदन, या कह सकते हैं छानना। कहने का मतलब यह है कि किसी द्रव, अब बात आपको ये समझना है कि यार आखिर द्रव होता क्या है। तो पानी आप जानते हैं, जी हाँ, पानी, तेल, यानी बहने वाले पदार्थ को हम क्या बोलते हैं, द्रव। और ठोस आप समझिए जो कि कठोर होता है, जैसे आपने पत्थर समझ रखा है, मिट्टी समझ रखा है, या आपने कॉपी समझ रखा है, तो ये सब क्या है, ठोस है। तो हालांकि यहाँ पर आपको समझना यह है कि द्रव और ठोस के मिश्रण, जैसे द्रव आप पानी समझ रहे हैं और पानी के साथ आपने सत्तू, सत्तू समझ रखा है आपने, जी हाँ, आपने समझ रखा है। तो सत्तू हमारा क्या है, ठोस है, वो भी नॉर्मल ठोस है, तो आपको यहाँ पर घबरानी नहीं है। तो हमारा पानी क्या है, तो एक द्रव है, और ठोस हमारा जैसे ले लेते हैं सत्तू, और जैसे ही पानी और सत्तू को आपस में मिलाएंगे तो आपका एक क्या बन जाएगा, मिश्रण बन जाएगा। और वही मिश्रण में से गाइज हमारे ठोस, अब हमारे ठोस क्या है, तो वो हमारे क्या है, तो कह सकते हैं सत्तू हमारा क्या है, ठोस है। तो छननी द्वारा अगर बाहर निकालने की हमारा जो विधि होता है ना, वही आपको कहलाता है निस्पंदन या कह सकते हैं छानना। तो आपको तो पता ही है कि यार जैसे आपने कभी चाय छाना है, अगर आप चाय को छानते हैं तो उसमें क्या हमारा जो चाय पत्ती होता है क्या बाहर छाना जाता है? जी आपको छाना जाता है। तो हमारा जो चाय पत्ती है वो क्या है, ठोस है, और लेकिन यहाँ पर दूध क्या है, द्रव है। तो यहाँ पर आप समझेंगे दूध द्रव और ठोस और चाय पत्ती ले लेते हैं। तो जब दूध और जैसे आप चाय पत्ती को आपस में मिलाएंगे तो आपको मिश्रण बन जाता है। तो मिश्रण बन जाता है तो उसमें से ठोस क्या है, तो चाय पत्ती। तो चाय पत्ती को छननी के द्वारा बाहर, छननी यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं छननी लिखा हुआ है, तो छननी के द्वारा बाहर निकालने की विधि यही आपको कहलाती क्या है, निस्पंदन या कह सकते हैं छानना। अगर इंग्लिश में बात करें तो फिल्ट्रेशन। ओके, तो यह बात बहुत ही आसानी से आप समझ गए होंगे। तो एग्जाम्पल में मैंने लिख क्या रखा है आप यहाँ पर देखिए। तो जैसे मैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि चाय से चाय पत्ती निकालना और साथ ही चावल और पानी में से चावल, जैसे चावल और पानी जब धोते हैं, चावल और पानी आपस में क्या हो जाता है, मिश्रण। तो छननी के द्वारा चावल को बाहर निकालना, चावल क्या है तो एक ठोस है, तो पानी में से चावल को निकालना आपको क्या कहलाएगा, निस्पंदन या फिल्ट्रेशन, आप देख सकते हैं। और इसके बाद है पानी में से कंकड़ भी निकालना, वो भी छन्नी द्वारा। तो हमारा पानी क्या है, ठोस है, और हमारा कंकड़ क्या है, तो सॉरी पानी हमारा क्या है, द्रव है, और कंकड़ क्या है, ठोस है। तो कंकड़ को निकालना पानी में से आपको क्या कहलाएगा, तो निस्पंदन या कह सकते हैं छानना। तो आप यहाँ पर इजीली इस तरह से आप समझ पाएंगे। ओके, तो अब हम समझते हैं आगे की बातें। ओके, तो अगला जो हमारा बात आता है वो आता है वाष्पन। वाष्पन आप यहाँ पर समझेंगे तो लिखा क्या हुआ है, वाष्पन, और इसका इंग्लिश जो होता है क्या होता है, इवेपोरेशन। ठीक है, तो इवेपोरेशन होता है। तो इसका जो हमारा डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार की है, आप देखिए। तो यहाँ पर जल को उसके वाष्प, वाष्प यानी कह सकते हैं भाप में परिवर्तन करने की प्रक्रिया या क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, वाष्पन कहते हैं। कहने का मतलब यह है हमारा जो पानी होता है, हमारा जो घरों में जो पानी होता है, जैसे उसको गर्म करते हैं तो उसमें क्या निकलता है, भाप। तो भाप को हम क्या बोलते हैं, वाष्प बोलते हैं। तो वही वाष्प में, पानी को वाष्प में बदलने की क्रिया आपको क्या कहलाती है, वाष्पन कहलाता है। आपको यहाँ पर ख्याल रखना है, या वाष्पीकरण भी यहाँ पर कहलाएगा। ठीक है, तो साथ ही यहाँ पर होता क्या है कि जैसे आपने कभी नमक आप जैसे नमक जानते हैं, नमक जानते हैं, तो नमक और पानी एक दूसरे में जब मिलाते हैं तो अगर मानते हैं कि नमक को हमें अलग करना होता है तो क्या किया जाता है कि यार हमारा जो आग होता है उस पर गर्म पानी, सॉरी आग पर क्या कर दिया जाता है कि वहाँ पर पानी को चढ़ा दिया जाता है जिसमें नमक घुला हुआ है, तो पानी वाष्प बनकर उड़ जाता है यानी भाप बनकर उड़ जाता है और नमक बच जाता है। तो इस प्रकार से नमक को हम अलग कर लेते हैं। तो वाष्पन, आपको बस यहाँ पर यह बात ख्याल रखनी है कि जब पानी जो है वाष्प यानी भाप के रूप में बदल जाएगा तो वही बदलने की क्रिया आपको क्या कहलाएगी, वाष्पन यहाँ पर कहलाएगी। यहाँ पर आप लिख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने जो तीनों की जानकारियाँ प्राप्त कराया हूँ ये क्या है, तो ये तीनों आपके अलग करने की क्या होती है विधियाँ, ये सब होती है। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछ देते हैं तो आपको घबरानी नहीं है। और अगर आपको इस video से कुछ भी सीख मिला हो तो यार video को लाइक कर देना। और मिलते हैं एक और नए video के साथ, तब तक के लिए आप अपने भाई को सपोर्ट कर सकते हैं। Bye bye, take care, best of luck. बने रहिए और जुड़े रहिए। मिलते हैं एक और नए video के साथ।